सो, सो हम लोग पढ़ रहे थे हार्ट की स्ट्रक्चर, यस, हार्ट का स्ट्रक्चर हम लोग पढ़ रहे थे। हार्ट में हम लोग वाल्व्स तक पहुँच गए थे, ठीक है। एक बार फटाफट हम लोग वाल्व्स फिर से पढ़ लेते हैं। स्टूडेंट्स, वाल्व्स होता क्या है? वाल्व्स होता क्या है? ओके, वाल्व्स अगर आपको पता हो, ये एक हार्ट में जो होता है मेम्ब्रेनस स्ट्रक्चर होता है और ये इसका मेन फंक्शन होता है it's allow one way flow, one way flow, सिर्फ एक तरफ फ्लो करना ये इसका काम है, ठीक है। Allows, allows one way, one way flow of blood, सिर्फ एक ही डायरेक्शन में, सिर्फ एक ही डायरेक्शन में ब्लड का फ्लो होगा वाल्व्स के कारण, ठीक है। दूसरा पॉइंट, दूसरा पॉइंट जो हार्ट में वाल्व है, ये कई बार एग्जाम में आता है, कैसा स्ट्रक्चर होता है, ये मस्कुलर होता है, कार्टिलेजिनस होता है, बोनी होता है, कैसा होता है? भाई साहब ये मेम्ब्रेन का बना होता है, एकदम झिल्लीदार प्लास्टिक जैसा स्ट्रक्चर होता है, बहुत पतला, इसको हम लोग बोलते हैं membranous structure. Okay, it's actually a membranous structure. Okay, valve जो होता है आपका एक मेम्ब्रेनस स्ट्रक्चर है। नाउ हार्ट में, हार्ट में जो वाल्व्स होता है इसको दो ग्रुप में एक्चुअली डिवाइड कर दिया गया है। हार्ट को दो ग्रुप में मेनली ब्रॉडली डिवाइड कर दिया गया है। एक को बोला जाता है atrio ventricular, atrioventricular valve. That means atrioventricular valve कहने का मतलब समझो अट्रिया और वेंट्रिकल, ठीक है। आपको कल मैंने बताया था इस तरह से दो चेंबर होता है, सॉरी चार चेंबर होता है ह्यूमन हार्ट में, दो चेंबर फीसेस में होता है, ठीक है। इस तरह से चार चेंबर होता है। इसके ऊपर वाले को हम लोग क्या बोलते हैं, बोलिए, अट्रिया बोलते हैं। ध्यान में आ रहा है कि भूल गए? अट्रिया बोलते हैं। और नीचे वाले को भाई साहब हम लोग क्या बोलते हैं, वेंट्रिकल बोलते हैं। ऊपर वाले को हम लोग अट्रिया बोलते हैं और नीचे वाले को वेंट्रिकल बोलते हैं। चीज समझने की कोशिश करिए। तो दोनों के बीच का जो हो गया उसको हम लोग क्या बोल सकते हैं, अट्रियोवेंट्रिकुलर। सो यहाँ पे जो वाल्व्स होंगे उसको हम लोग बोलेंगे अट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व। अब यहाँ पे दो वाल्व्स पाया जाता है, ओके, एक पाया जाता है राइट साइड में यहाँ पे और एक पाया जाता है यहाँ पे। तो यहाँ पे जो होता है उसको हम लोग बोलते हैं ट्राइकस्पिड वाल्व, ट्राइकस्पिड वाल्व। और यहाँ पे स्टूडेंट जो होता है उसको हम लोग बोलते हैं बाइकस्पिड। ये बाइकस्पिड क्यों बोलते हैं अभी थोड़ी देर में आपको बताता हूं, ठीक है, बाइकस्पिड। तो दूसरा ग्रुप जो है, दूसरा ग्रुप जो है आपका वो है semilunar valve, सेमी लूनर वाल्व। मैं पढ़ा लेने के बाद आपका डाउट्स लूँगा, आप चिंता मत करो, ठीक है। सेमी लूनर वाल्व, ठीक है। सेमी लूनर कहने का मतलब है, आप समझो, सेमी मतलब होता है हाफ और लूनर मतलब होता है चाँद। यस, सेमी मतलब होगा क्या हाफ, लूनर मतलब चाँद, मतलब ऐसा वाल्व जिसका आधे चाँद के जैसा शेप हो, this is called as semi lunar valve. तो ये वाल्व दो जगह प्रेजेंट रहता है, एक ऑर्टा में और एक पल्मोनरी ट्रंक में। तो दो टाइप का हो गया, जो ऑर्टा में होगा उसको बोलेंगे ऑर्टिक सेमिलूनर वाल्व और दूसरा हो गया आपका pulmonary semilunar valve, pulmonary semilunar valve. समझ में आया? तो अभी तक आपको मैंने क्या पढ़ाया भैया, हम हार्ट में वाल्व्स पढ़ने जा रहे हैं। वाल्व्स क्या है? One way direction of flow of blood allow करता है। दूसरी बात, ये मेम्ब्रेनस स्ट्रक्चर है, दो पार्ट में डिवाइडेड है। एक को हम लोग बोलेंगे अट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व, जो अट्रिया और वेंट्रिकुलर के बीच में होगा, वो फर्दर क्लासिफाइड है। जो राइट साइड में उसको हम लोग ट्राइकस्पिड बोलते हैं, जो लेफ्ट साइड में है उसको हम लोग बाइकस्पिड बोलते हैं। और फिर एक आधे चाँद की जैसा जो है सेमिलूनर वाल्व, जो आपका ऑर्टा में है ऑर्टिक सेमिलूनर वाल्व बोलेंगे, जो पल्मोनरी ट्रंक में उसको पल्मोनरी सेमिलूनर वाल्व बोलेंगे। नोट डाउन डाउन करो, नोट डाउन करो फटाफट, फिर आगे बढ़ते हैं। नोट डाउन करो, फिर हम आगे बढ़ते हैं। नोटेड हो गया? ओके, चलो आगे बढ़ते हैं। सुनो मेरी बात, मेरी बात सुनो, मैं आपको कुछ डायग्राम्स दिखाता हूं। ओके, ये देखो, सबको ये डायग्राम दिख रहा है स्टूडेंट्स? Is it visible? ठीक है, देखो समझने की कोशिश करो। इसमें देखो, ये आपको जो डायग्राम दिख रहा है, ये रहा आपका एक कस्प और ये रहा आपका दूसरा cusp. That means this is called as what? Bicuspid valve या मिट्रल वाल्व। ठीक है, ये वाला डायग्राम देखो, यहाँ पे देखो एक कस्प, दो कस्प और ये आपका तीन कस्प, तीन कस्प है। ठीक है, फिर देखो, ये देखो यहाँ पे ये आधे चाँद के जैसा, इसका कल मैंने एनिमेशन में दिखाया था आपको शेप, इसका आधे चाँद के जैसा शेप होता है। ये आपका ऑर्टा है और ऑर्टा में जो है ऑर्टिक सेमिलूनर वाल्व बोलेंगे, ये आपका पल्मोनरी सेमिलूनर वाल्व है। चलो यहाँ तक क्लियर है आपको, सबको दिख गया डायग्राम? यस नरेंद्र सैनी, सबको क्लियर है? स्नेहा? चलो now again हम लोग आ जाते हैं जहाँ पे हम लोग नोट बना रहे थे अपना। ओके, थोड़ा सा ऊपर हम लोग बढ़ते हैं। अब देखो एक एक वाल्व्स का हमको फंक्शन समझना है। ये आपका हार्ट है, ओके। Now यहाँ पे जो है ये हमने बनाया क्या, ट्राइकस्पिड वाल्व।
Tricuspid valve. इसमें क्या-क्या क्वेश्चन पूछा जा सकता है? तो पहला क्वेश्चन यही पूछा जाएगा, इसमें कितना कस्प होता है? This has three flaps, तीन फ्लैप्स होता है, या इसके पास तीन कस्प होता है। So this is called as tricuspid. कहां पे प्रेजेंट रहता है? At the junction of right atria and right ventricle, at junction of right atria and ventricle, ठीक है। नाउ देखो इसका काम क्या होता है, it allows flow of blood from this direction to this direction, ठीक है। तो ये क्वेश्चन हो गया, कहां से कहां ये ब्लड फ्लो अलाउ करेगा? Allows flow from right atria to right ventricle. और ये भी लिख सकते हो ऑप्शन में, ये भी आ सकता है, prevents flow of, flow of blood, prevents flow of blood from right ventricle to right atrium. भैया ये वन वे डायरेक्शन करेगा, यहां से ये बैक फ्लो होने नहीं देगा, बैक फ्लो होने नहीं देगा। कैसे बैक फ्लो नहीं होने देगा अभी मैं आपको थोड़ी देर में बताता हूं, ठीक है। सुनो मेरी बात, सुनो मेरी बात। कल आपको मैंने एक चीज बताई थी, यहां पे स्टूडेंट्स मसल्स पाया जाता है, याद आ रहा है? बोलो फटाफट, क्या बोलते हैं इसको? Papillary muscles. ना इसी पेपिलरी मसल से कॉर्ड लाइक स्ट्रक्चर बाहर निकलता है, ठीक है, जो जाके इसको सपोर्ट करता है। यस, ध्यान में आ रहा है, इसको हम लोग क्या बोलते हैं? कॉर्डी टेंडनी, कॉर्डी टेंडनी। ये कॉर्डी टेंडनी एकदम इस तरह से खड़ा रहता है, ठीक है। जब ये कॉन्ट्रैक्ट करेगा, जब ये कॉन्ट्रैक्ट करेगा तब ये थोड़ा सा झुक जाता है और ये वाल्व जो है नीचे की तरफ आ जाती है, और यहाँ पे जो ब्लड होता है, यहाँ पे जो ब्लड होता है वो कहाँ आ जाता है? राइट वेंट्रिकल में। समझ में आया? अब एक चीज और देखो, यहाँ पे, यहाँ पे जो वाल्व है उसके पास सिर्फ और सिर्फ दो कस्प है, सिर्फ दो फ्लैप है। So this is called as what? Bicuspid. बोल सकते हैं कि नहीं बोल सकते हैं? बोलिए, दो कस्प है, लेकिन इसका एक और नाम है माइट्रल वाल्व, माइट्रल वाल्व, ठीक है। अब देखो इसमें क्या-क्या एग्जाम में क्वेश्चंस आपके बन सकता है। एक तो इसके पास कितना कस्प होता है, दो कस्प और दो फ्लैप। सर ये भी बताने की चीज है भैया, ऐसे ऐसे नमूने पड़े हैं जो कि इसको भी गलत करके आते हैं। सीधे पूछा हुआ बाइकस्पिड में कितना वाल्व होता है, ये कोई पूछने की चीज है, लेकिन इंडिया में ऐसे ऐसे नमूने हैं भाई साहब, ये भी गलत करके आते हैं। सो इसमें क्या होता है, दो कस्प होता है और दो फ्लैप होता है, ठीक है। नाउ ये क्या करता है भाई, यहां से यहां ब्लड फ्लो, ठीक है। तो ये ब्लड फ्लो कहां से कहां करेगा, Left atria to left ventricle. दूसरा क्वेश्चन हो गया। तीसरा क्वेश्चन इससे क्या बन सकता है आपका? लोकेशन, ठीक है, कहां होगा? Between, between left atria and left ventricle. ये ऐसे बिटवीन में ऐसे लिखता हूं, ठीक है, नोट्स में आपको ऐसा कई बार मिल जाएगा, बिटवीन में ऐसे लिख देता हूं, left atria and left ventricle. और ये भी एक क्वेश्चन बन सकता है, prevents, prevents backflow, prevents backflow from left ventricle to left atria. Is it clear? Bicuspid, tricuspid तीनों आपको, दोनों आपको क्लियर है? थोड़ा बड़ा लिखूं? ओके, थोड़ा बड़ा लिखता हूं, लो I think अब क्लियर है। ओके, सबको दिख रहा है? थोड़ा सा बड़ा हो गया, आगे बढ़ूं मैं? देखो, देखो मेरी बात सुनो, मेरी बात सुनो, ठीक है। अब देखो मैं यहां थोड़ा सा छोटा सा डायग्राम बनाऊंगा। ये जो है यहां से राइट वेंट्रिकल से, राइट वेंट्रिकल से ब्लड जो जाता है आपके लंग्स के पास जाता है। यस, राइट वेंट्रिकल से ब्लड जो होता है आपके लंग्स के पास जाता है, लेकिन कौन ले जाता है? यहां हम लंग बना देते हैं आपका, ये लीजिए सर मेरा क्यों बना रहे हैं, जस्ट इमेजिन कर लो यार, आपका बना रहा हूं, आपका लंग्स में थोड़ी देखा हूं जो बनाऊंगा। जनरल ह्यूमन बॉडी, ह्यूमन बॉडी का लंग को मैं रिप्रेजेंट कर रहा हूं, ठीक है। बहुत घटिया डायग्राम है मेरा, फिर भी प्लीज एडजस्ट कर लो। तो ये जो है, ये जो है, ये जो है, यहां से जो यहां कनेक्शन है, इसको हम लोग बोलते हैं पल्मोनरी ट्रंक, या कई लोग इसको पल्मोनरी आर्टरी भी बोलते हैं। दोनों में बहुत स्लाइट डिफरेंस है। यस, यहां से जाता है पल्मोनरी ट्रंक, पल्मोनरी ट्रंक यहां से स्टार्ट होता है पल्मोनरी ट्रंक। ये पल्मोनरी ट्रंक आगे जाके डिवाइड हो जाता है right and left pulmonary artery में, ठीक है, आगे जाके डिवाइड होता है right and left pulmonary artery में। नाउ यहां पे, यहां पे जो अभी मैंने बताया, यस, चांद के जैसा एक क्या होगा, वाल्व होगा, लेकिन पूरे चांद के जैसा नहीं, आधे चांद के जैसा। That is called as pulmonary semilunar valve, ठीक है, इसको हम लोग बोलेंगे pulmonary, pulmonary semilunar valve, pulmonary semilunar valve. So, so, so एक बात ध्यान दो, एक बात ध्यान दो, मेरी बात ध्यान दो। पल्मोनरी सेमीलूनर वाल्व जो होता है आपका, पल्मोनरी सेमीलूनर वाल्व जो होता है उसमें पॉइंट्स क्या क्या क्वेश्चंस बन सकते हैं। पहली बात, लोकेशन कहाँ होगा, लोकेशन बोलो, यस, पल्मोनरी ट्रंक में होगा, पल्मोनरी ट्रंक में होगा, ठीक है। ये क्या करता है? It allows the flow of blood from right ventricle to, yes, right ventricle to कहां जाएगा? लंग्स के पास। ओ ओके, और ये भी बोल सकते हो prevents the back flow, okay, back flow को प्रिवेंट करता है, ये तो कॉमन फंक्शन है। फिर देखो, फिर देखो, फिर देखो, फिर देखो, अब देखो ब्लड जो होगा by means of, by means of pulmonary vein, by means of pulmonary vein जो ब्लड होगा, ब्लड होगा वो कहां आ जाएगा? लेफ्ट अट्रियम में। ये आपका क्या है? Left atrium. फिर ये लेफ्ट अट्रियम कॉन्ट्रैक्ट करेगा तो ब्लड यहां से यहां आ जाएगा। जब यहां से यहां आ जाएगा, जब यहां से यहां आ जाएगा स्टूडेंट्स ये ध्यान दो, यहां से एक और बड़ा सा वेसल अराइज करता है जिसको हम लोग ऑर्टा के नाम से जानते हैं। किस नाम से बोलो? ऑर्टा के नाम से। यस, ये हमारा ऑर्टा हो गया। ओके, now aorta में भी एक सेमिलूनर वाल्व होगा। यस, इस तरह से इसको हम लोग बोलेंगे क्या? Aortic semilunar valve, aortic semilunar valve. ध्यान दीजिए, ऑर्टिक वाल्व का कहां पे लोकेशन होगा? यस, ऑर्टा में होगा। शेप कैसा होगा? ये सेमिलूनर शेप होता है, ठीक है, क्योंकि सेमिलूनर वाल्व में है। Third point, allows the blood from left ventricle to aorta, ठीक है, ऑर्टा से फिर पूरे बॉडी में सप्लाई हो जाएगी। अभी circulation कैसे होता है वो मैं सारी चीज बताऊंगा, ठीक है। तो चार वाल्व आपको बता दिया। ट्राइकस्पिड कहाँ है? राइट साइड में, ठीक है। लेफ्ट साइड में कौन है? बाइकस्पिड। इसमें कई बार कंफ्यूजन हो जाता है एग्जाम में, ठीक है, तो ध्यान रखिए, ध्यान रखिए, एक ट्रिक है हमारा लैब रैट, ध्यान रखिएगा, लैब रैट। ये बाइकस्पिड ट्राइकस्पिड में बहुत कंफ्यूजन है, ऑर्टिक पे तो नाम दिया हुआ है। तो लैब मतलब होता है लेफ्ट एट्रियम, लेफ्ट एट्रियम के पास जो होगा कौन सा होगा भैया? बाइकस्पिड, बाइकस्पिड। और राइट से देखो, राइट एट्रियम में कौन सा होगा? ट्राइकस्पिड। ये छोटी सी चीज है लेकिन एग्जाम में आपका चार मार्क्स ले सकती है ये, और एक निगेटिव होगा क्योंकि पांच ऐसे क्वेश्चन आप कॉन्फिडेंटली फुल हंड्रेड परसेंट कॉन्फिडेंस के साथ आप गलत करते हो। जब टेस्ट दोगे ना तो आपको एक्सपीरियंस होगा, अरे सर यही होगा, और बाहर आके पता चलता है यस हमने हंड्रेड परसेंट गलत किया। That means ऐसे क्वेश्चन विथ हंड्रेड परसेंट कॉन्फिडेंस आप गलत करते हो। चलो फटाफट नोट डाउन करो, फटाफट नोट डाउन करो। पल्मोनरी सेमिलूनर वाल्व का फंक्शन क्या होता है थोड़ी देर बताता हूं, नोटेड हो जाए तो मुझे बता देना। कनिष्क नोटेड, शेख परवीन हो गया सबका नोटेड। चलो चलो हो गया नोटेड, तो चलो एक क्वेश्चन ले लेते हैं थोड़ा सा, देखें आपको समझ में आया भी है कि नहीं।
जस्ट अ मिनट, हम्म, चलो यस, क्वेश्चन सबको दिख रहा है मेरे ख्याल से, आई थिंक क्वेश्चन सबको दिख रहा है। चलो क्वेश्चन दिख रहा है तो फटाफट लगा दो। क्वेश्चन नंबर वन कब पूछा है देख लो, ईयर भी लिख दिया मैंने, 1993 का क्वेश्चन आया हुआ है। फटाफट मार्क कर दो, आगे बढ़े हम लोग ताकि। यस रजनीश, ओके ओके, ये देखो ट्राइकस्पिड वाल्व कहाँ पे प्रेजेंट रहता है? Yes, tricuspid, truncus arteriosus, pulmonary arch at the origin of, हो गया सबका। ट्राइकस्पिड का क्या बोल रहे हो? पल्मोनरी आर्च, ठीक है। देखो स्टूडेंट्स, पल्मोनरी आर्च में एक्चुअली होता है आपका, अगर पल्मोनरी आर्च देखो, ट्राइकस्पिड, ये रहा ट्राइकस्पिड, ठीक है, और पल्मोनरी जो होता है यहाँ से अराइज करता है, ठीक है, और ऑर्टिक जो होता है, ऑर्टिक जो होता है यहाँ से अराइज करता है। दैट मीन्स ऑर्टिक आर्च के पास कौन सा होगा? बाइकस्पिड होगा। यस, ट्राइकस्पिड के पास कौन सा आ रहा है? Yes, pulmonary arch. ओके, चलो very good. Second question, second question बताओ। अट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व, ये भी 93 में क्वेश्चन आया हुआ है। बोला atrioventricular valves, that means bicuspid and tricuspid preventing turning inside through the tissue. देखो ये क्वेश्चन समझने की कोशिश करो, ये बोल रहा है, ये देखो आपका हार्ट है और यहाँ पे आपका एवी वाल्व है, ये रहा एवी वाल्व, ये ट्राइकस्पिड। बोल रहा है, बोल रहा है कि ऐसा क्या चीज लगा हुआ है हार्ट में जो कि इसको इधर जाने से रोक रहा है। यस, ये कॉर्डी टेंडनी है जो आपको इसको उस डायरेक्शन में नहीं जाने दे रहा है। ये कॉर्डी टेंडनी जो इसको उस डायरेक्शन में नहीं जाने दे रहा है।
यस, किसने बोला टू का बी, टू का डी? अरे क्या, क्या गलत कर रहे हो यार, the artery of to का गलत क्यों कर रहे हो? टू का ए होगा भाई। अरे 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 इतनी गलती, इतनी, इतनी गलत कैसे हो सकते हो तुम लोग? टू का ए होगा भैया। सुनो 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 मेरी बात सुनो, अट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व बोल रहा है कि हार्ट में इस डायरेक्शन में अट्रिया में क्यों नहीं पहुँच जाता? अट्रिया में कैसे पहुँच जाएगा भैया जब कॉर्डी टेंडिनी पकड़ के रखा है उसको? ठीक है, समझने की कोशिश करो, कॉर्डी टेंडिनी पकड़ के रखता है उसको, इतनी गलती ना करो। चलो आ जाइए। The pericardium and the pericardial fluid helps in, कल बताया था मैंने ये, पंपिंग ऑफ द ब्लड तो हार्ट का काम होता है, receiving the blood from venous part of the body, भैया ये तो राइट एट्रियम का काम होता है, नन ऑफ the above नहीं हो सकता है। Protecting the heart from infection, sorry friction, shock and keep its moist. Yes, ये दिल्ली पीएमटी में 93 में आया था। चलो ये देखो, the thread like tendon of papillary muscle inserted upon the flaps of the tricuspid, ये एम्स 2009 में आया था, एम्स 2009 में। तीन नंबर, चार नंबर का आंसर तो फटाफट, चार नंबर का answer, very good very good very good, four का ए होगा। यस क्वालिटी, ये एम्स 2009 में आया था सर, एम्स हो जाएगा, एक क्वेश्चन से एम्स डिसाइड कर लोगे। हाँ चलो, nature of the valve, again ये यूपी वाले सीपी, सीपीएमटी में आता है ये क्वेश्चन आया था। Five, yes it's a membranous structure, it's a membranous structure. Okay now अब जो हम लोग पढ़ने जा रहे हैं, ओके।